गाइस, आज हम बनाने वाले हैं पुआ की रेसिपी, यानी कि गुलगुले की रेसिपी। हमारे यहाँ पर इन्हें पुआ कहा जाता है और कहीं पर इन्हें गुलगुला भी बोला जाता है। तो आज हम इनकी रेसिपी बनाने वाले हैं। इसे अहोई अष्टमी पर प्रसाद के रूप में भी बांटा जाता है और इसे घर पर खाने के लिए भी बना लिया जाता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने करीब एक कप के आसपास चीनी ली है और इसमें हम आधा कप के आसपास पानी डाल देंगे। पानी हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं जब हम इसका पेस्ट बनाएंगे। तो हमने अभी आधा कप ही पानी ऐड किया है। इसको चीनी को हम थोड़ा सा घोल लेंगे। हमने पानी को हल्का सा गुनगुना करने के लिए भी रख दिया है और इसको थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ देंगे। अब हम यहाँ पर लेंगे करीब दो कप के आसपास आटा और इसमें थोड़ा एक बड़ा चम्मच डाल देंगे दही। दही से जो हमारे गुलगुले बनते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। और पानी में जो हमारी चीनी सही से नहीं घुली है वो थोड़ी बहुत रह गई तो उसे भी घोल लेंगे। और उसको घोलने के बाद हम इस आटे में और दही के साथ इस पानी को मिक्स कर देंगे। इसका हमें एक पेस्ट तैयार करना है। हमें बहुत सारा पानी एक साथ ऐड नहीं करना है, हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है ताकि हमारा जो पेस्ट है वो बहुत ज़्यादा पतला ना हो जाए। हमें अभी इसमें पानी और पानी की ज़रूरत है तो हम इसमें और पानी डाल देंगे। हमें इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा पानी करके डालना है। तो हमारा पेस्ट देखिए इस तरीके से बन चुका है और इसको कम से कम हमें चार पाँच से इस तरीके से फेंटते रहना है कि इसमें जो भी गांठें हैं या फिर लम्स पड़े रहते हैं कुछ भी नहीं रहना चाहिए। और फेंटने से जो हमारे जो गुलगुले बनते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, यानी कि अंदर से वो फूल जाते हैं। तो हमें इसे करीब चार पाँच मिनट के लिए फिर ढक के छोड़ देना है। चार पाँच मिनट हो चुकी हैं तो फिर हमें इसे दोबारा से देखना है। जो हमारा बैटर हल्का फुल्का फूल चुका है तो हम इसे दोबारा से फेंटेंगे। दो तीन मिनट के लिए हमें फिर से फेंटना है। इसी तरीके से फेंटने के बाद में हम अपनी कढ़ाई गर्म करने के लिए अब रख देते हैं। देखिए हमारा जो बैटर है वो इस तरीके का बन गया है। तो हम रख लेते हैं अपनी कढ़ाई। कढ़ाई में हम रिफाइंड ऑयल या तेल जो भी आप यूज़ करना चाहते हो आप वो तो ऑयल यूज़ कर सकते हो। तो हमारा तेल गर्म होने के लिए मैंने छोड़ दिया है। जैसे हमारा तेल गर्म हो चुका है तो हम इसमें डालेंगे अपने स्पून की सहायता से जो हमने पेस्ट तैयार किया है उससे इस तरीके से पुए डाल देंगे। तो हमें एक एक करके डालना है आराम से। हमारी कढ़ाई में जितने गुलगुले आराम से आ जाए हमें इतने ही डालने हैं, हमें इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालने हैं, नहीं तो ये एक दूसरे से फिर चिपक जाते हैं। आप इन्हें घर में खाने के लिए भी बना सकते हो, ये घर में खाने के के साथ भी बहुत अच्छे लगते हैं। आप इसे दही के साथ या फिर आम के अचार के साथ खा सकते हो, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। इनका कलर चेंज होने तक हमें इसे इस तरीके से ही सेकना है। हमने जो बनाए हैं ये चीनी के बनाए हैं तो इनका कलर हमें बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। अगर आप गुड़ के बनाते हो तो उसका जो कलर होता है वो ऑटोमेटिकली इनसे ज़्यादा डार्क रहता है। तो हमारा जो कलर है बिल्कुल देखो परफेक्ट आ गया है, तो हम इन्हें निकाल लेते हैं। इसी तरीके से जो हमारे बाकी का पेस्ट बचा हुआ है हम इसी तरीके से छोड़ लेंगे। आप चाहो तो हाथ की सहायता से, स्पून की सहायता से, जैसे आपको इजी लगे आप ऐसे ऑयल में छोड़ सकते हो। तो देखिए हमारे जो गुलगुले हैं वो बिल्कुल सॉफ्ट बिल्कुल बनकर तैयार हैं। तो फ्रेंड्स आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसे को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friend, thank you for watching.